जहेन, आज का जो पॉलिटी का क्लास था, वो अच्छुली अप्लिकेशन पर होना था, लेकिन अप्लिकेशन पर हैवी ट्रेफिक के वज़े से थरा सा सर्वर इसू आ गया, इसलिए आपका पढ़ाई कंटिन्यूर है, इसलिए हम भाग एक और भाग दो पढ़ा दिये थे, आज भाग तीन मूल अधिकार के बारे में समझेंगें, fundamental right, देखें fundamental right को हम हिंदी में मूल या मॉलिक अधिकार कहते हैं, इसका ये नाम क्यों पढ़ा? मूल अधिकार या मौलिक अधिकार वे अधिकार होते हैं जो किसी व्यक्ति के लिए ध्यान से रखेगा ये सरकार ये किसी कमपनी संस्था की नहीं है ये हमेशा किसी व्यक्ति पर लगव होता है किसी परसनल पर किसी व्यक्ति के जीवन जीने के लिए एकदम जरूरी है यादि आप इस व्यक्ति से इसका मूल अधिकार छीन लेंगे तो उसकी जिंदिगी जिंदिगी नहीं जेल हो जाएगी जेल में आपके मूल अधिकार छीन लिए जाते है ना आपको घुमने फिरने की सोतनता है, ना अभिव्यक्ती की सोतनता है, यानि आपके 90% मूल अधिकार को छीन लिये जाते हैं जेल में, तो आपकी जिंदिगी क्या हो जाती है, जेल में बोलते हैं नरक हो जाती है, सोची अगर 100% छीन लेगा, तो हम जेल के बाहर भी रहके हमारी आजादी ही नहीं रह जाएगी, तो ये जीवन जीने के लिए एकदम जरूरी है, प्रकृतिक है, इसलिए इसे हम नैसरगीक करते हैं, और इसे मूल अधिकार इसलिए कहा जाता है, इसे कानूनी अधिकार इसलिए नहीं कहा जाता है, कानूनी अधिकार वे अधिकार ह तो वैसे अधिकार जो जीवन जीने के लिए अती आवस्यक है, जो नेचुरल यानि नयसरगीक है, जिने ना पबलिक छीन सकती है, ना सरकार छीन सकती है, उसे हम मूल अधिकार के नम से जानते हैं, ये मूल अधिकार अमेरिका के संविधान से लाया गया, वहाँ पर ये जारह तक पढ़ा दी हैं आपको, जिसमें से दो वीडियो YouTube पर है, NRC और CA और NPR का वीडियो आपके application पर हैं, तो आप हम यहां से भाग 12-35 समझेंगे, देखिए भाग 3 जो है यह हमें अधिकार देता है, तो अधिकार को हम Francis भासा में Magna Cata करते हैं, लेकिन इसका परियोग England म में हुआ था Magna Cata सब्द का परियोग, तो question कहेगा कि समविधान के किस पार्ट को, किस भाग को Magna Cata कहते हैं, तो Magna Cata हम भाग 3 को कहते हैं, यह French महासा का सब्द है, लेकिन Britain में इसका परियोग हुआ था Magna Cata का, देखिए मूल अधिकार जरूरी भी है, लेकिन कभी-कभी आपका अधिकार इस देश के लिए घातक हो जाता है, जैसे हम लोग सरकार का विरोध कर रहे थे, जॉब के नाम पर, जब रेलेवे SSC नहीं दी थी, हलाकि SSC और रेलेवे को समझ में आ गया कि भाई, स्टूडेंट से बगावत नहीं करना चाहिए, हरे टीचर इंडिया का स्टूडेंट्स ने प्रोटेस्ट किया, ये प्रोटेस्ट केवलות सकसेस हुआ, आप स्टूडेंट के बदौलेट, हम लोग क्या कर सकते थे, हम आपको केवाल आगे लिआ सकते थे, आपके ट्वीट में वो दम था, लेकिन क्या होगा, कि अगर चाइना हमला कर दे, और हरे समय के लिए सस्पेंड होगा सस्पेंशन यानी डिलंबन का अधिकार राष्टपती को होगा आता विदेशी आक्रमड या कोई emergency आ गया तो हमारे मूल अधिकार को छीन लिये जाएंगे तब आप नहीं कहिएगा कि सरकार नहीं छीन सकता है ये संबिदान में असपस्ट लिखा है लेकिन कुछ ऐसे मूल अधिकार है जो दूसरे के अधिकार को छीन लेते हैं उसकी जिंदगी बरबाद कर देते हैं जैसे तीन तलाक एक अधिकार था वो तीन तलाक जो था वो तीन अक्षर के साए में किसी औरत की ज कुछ समय के लिए रोकना है तो उसके लिए सब्द परियोग करेंगे निलंबित और ये काम राष्टपती करेगा लेकिन कुछ मूल अधिकार अगर समाज पर धबा है या किसी के लिए नुकसान दायक है तो उसे कुछ देर के लिए नहीं बलकि पर्मानेंटली खतम कर देना ह कर देना है तो उसे हम लोग कहते है प्रतिबंधित हमेशा के लिए प्रतिबंध तो मूल अधिकार पर हमेशा के लिए प्रतिबंध संसद लगाती है और टंप्रोरी रोक जो लगाता है वो राष्टपती लेकिन इन दोनों के पर पता चला संसद मूल अधिकार पर रोक अगर हमारे उपर पर्तिबन लगा देगा कि आप सरकार का विरोध क्यों कर रहे हैं, चाहे कोई भी सरकार हो, तो हम सुप्रीम कोट जा सकते हैं, या हाई कोट जा सकते हैं, जो करीब पहुंचेगा हमारे यहाँ पर, अतास जो मूल अधिकार हैं, वो वाद योग हैं, वाद दम इंफोर्स कर सकते हैं, तो कहेगा क्या हमारा मूल अधिकार प्रवर्तनिया, प्रवर्तनिया है, तो एकदम प्रवर्तनिया है, हम सुप्रीम कोट या हाई कोट से इंफोर्स करा सकते हैं सरकार के उपर, कि नहीं, उसका मूल अधिकार है, उसको दीजिए, तो यह वाद योग भी है और फोर्स योग भी है अब इसको पढ़ना चालू करते हैं यह कहां से मिलेगा तो 12 से 35 तक तो 12 से 35 तक तक एक की चीज थोड़ी नहोगा उसमें कई केटेगरी है छे केटेगरी है तो हम आज पहला केटेगरी समझते हैं अभी हम 12 से अनुछेद 12 से आज 18 तक आज आएंगे देखे अनुछेद 12 क्या करता है यह परिभासा देता है मूँ अधिकार का कि बाइस जिन्दगी जीने के लिए अधिकार यह जरूरी है लेकिन इस पर कभी-कभी रोक लगाए जा सकता है और यह सरकार को एक तरह से यह कहता है कि सरकार का परियोगे नहीं किय अनुछेद 12 में कहा गया है कि स्टेट यह नहीं राज जी कोई ऐसा कानून नहीं बनाएगा जो किसी के मूल अधिकार को छीन रहा हो यह मूल अधिकार पर मतलब रोक लगा रहा हो वह स्टेट ऐसा कभी कोई कानून नहीं बनाएगा लेकिन इस टेट जो है वो लोगों के कानून का दर बनाने के लिए कुछ नियमा कानून जरूर रखेगा, तब यहां बात हो गया है कोन ये राजनीती के वज़े से नहुआ है भाई आप उसका नक्सा थोड़ा इधर उधर था तो आप उसको 24 घंटा का इल्टीमेटम दे के घरे तूर दीजेगा तो ये हलाकि उनको पावर है थोड़ी भी गलती करिए गता है लेकिन ऐसा भी नहीं करना चाहिए तो अनुछे 12 क् Hé, जिन को जिनको पावर है वह अगर मनि ये पावर नहीं देगा तो जिसका गहर बना देगा तो कोन घर बना देगा पदा चला य और चाचा है यह बढ़ाय पापा घर बनाके सड़किया पर उपर आ से इस से मिला देगा और नीचे से पनो हाईवी ट्रॉक जाएगी तो लड़ जाएगी तो क्या उसके लिए सेंटल गवर्मेंट आएगी गली-गली खो जाएगी कौन घर ठीक है कि स्टेट गवर्मेंट तो उसके लिए लोकल बोड़ी बनाएगी गाउ है तो मुखिया बड़ा सौर है तो चेर्म कुछ दबाओ भी बना सकते हैं लेकिन समाज को एक अच्छे ढंसे नियम कानून से चलने के लिए कुछ आप नियम कानून बना सकते हैं कौन बना सकता है तो वो state बना सकता है संभीधान state किसे कहता है तो central government, state government यह सब को वह जैसे airport authority airport authority भी अपने आप में एक state है जहाँ airport रहता है वहाँ आपकी जमीन है न तो पस्तला घर नहीं बना सकते हैं क्योंकि जहाद जो आएगा ना तो गहरों चारों गहरों बनाते हैं तो पाइलट खोज गए कहां उतारे तो दूसरका के गए हमारा पीछे चल गया नहीं बना सकते हैं तो कुछ authority देना जरूरी है तो state का मतलब यह मत सबजेगे यूपी भीहार है यह सम्विधान की भासा थोड़ी अलग होती है तो यह हो गया हमारे सम्विधान का अनुछे 12 अब अनुछे 13 यह बहुत जरूरी है अनुछे 13 क्या कहता है यह अलपी करड कहता है अलपी करड को कुछ भी बोल सकते हैं तो को लोग घरिया देंगे हैं हमारी आजादी हम कुछ भी बोले तो उसकी भी तो आजादी है सांसे जिंदगी जी है तो हमारा यह अनुछे 13 कहता है आपके अधिकार को घटा दिया जाएगा जब वह असंगत हो जाएगा असंगत मतलब क्या होता ह इनकॉंसिटेंट, अब ये इनकॉंसिटेंट मतलब क्या था, असन का दूसरे को तकलीफ पहुंचाने वाला नहीं हो, अब हमें, जैसे हमको अधिकार हम गाड़ी चला है, कुई को घरवे में चला दो, घुछ जा, हमारा अधिकार है, कि हमें चारों और घुमने की सतनता है, तो किसी के बेडरूम में घुछ ओ, को अधिकार है नहीं तुम, तो ऐसे थोड़ी नहीं हो सकता है, तो यहीं करता है, कि आपकी आजादी है, लेकिन याद रखिएगा, यह आजादी तब तक ही है, जब तक दूसरे को तकलीफ नहीं पहुंचे, अब इसमें एक चीज ध्य आएं, वगरा, वो अठारो सो साट, हैट सट की बनी हुई हैं सब, वो अभी भी लागू रहेंगे, यानि संबीधान के बनने से प्री कॉंस्टिटूशन, पहले भी अगर कोई कानून बना हुआ है, तो वो लागू रहेगा, बसरते वह कानून, वरतमान संबीधान में दि परिए गए मूल अधिकार को डिश्टर्ड नहीं कर रहा हो, जैसे परसनल लाओ, अब ये परसनल लाओ क्या होता है, तो हिंदू मुसलिम के लिए एक अलग-अलग कानून है, परसनल लाओ है, कि इसमें हर चीजी अलग-अलग लिखी गई है, तो इसी परसनल लाओ में है, कि मुसल्मान पर एक सरिया का कानून लगेगा, उसमें इसलामी कानून लगेगा, हिंदू धरम में भी है, कुछ हिंदूजम के कानून है, जो मुसल्मान के कानून हिंदू पर नहीं करेगा, तो अनुछे 13 कहता है, कि परसनल लाओ में छेड़-छाड नहीं किया जाएगा, अब इसी personal law में था 3 तलाग, अब 3 तलाग में सायरा बानो ने case कर दिया, Supreme Court में, अब सायरा बानो case किया, तो यहां से मुलाना लोग पहुँच गया, Supreme Court में कहें, जज साब, पगला गहें का, यह personal law का matter है, 3 तलाग, आप कहां से इसमें घूज जाएंगे, तो Supreme Court ने मुलाना ल से चलते आ रहा है, सम्विधान से पहले, तो Supreme Court ने कहा, कि आप खांसर का class देख लिजे, उसमें असपस्ट बोला गया है, कि सम्विधान के पहले के बनाए गए सारे नियम कानून रहेंगे, बसरते वो किसी के अधिकार को न छीन रहे हो, तो तीन तलाग जो है, वो चलते है, वो खतम हो जाएगा, अब देया गया है, खतम किया गया, न कि 3 तलाग है, यह आगे आनुछेट 25 में सम्झाईगे, अभी तो अनुछे двर है, यानि यह का जैसे पहले कानून था, एक education act आया था, भारत में, कि जो छोटे जाती के लोग रहेंगे दलित रहेंगे वो क्लास में घुसके नहीं पढ़ेंगे और बाहर पढ़ेंगे अब आप बताईए आच वो कानून पहले जो था अभी लागू रहेगा खतम कर दिया गया तो ये अमच्छे तेरा यही कहता है कि पहले के कानून जितने भी है वो लगर रहेंगे बसरते अभी के कानून को वो तकलीफ नहीं पहुंचा रहे हो तो ये तेरा बहुत जरूरी है और ये कहता है कि सरकार भी ध्यान रखेगी कि बाद में भी ऐसा कोई कानून ना बनाए जो उसके मूल अधिकार को छीन रहा हो अब पता चला सरकार बाद में कानून बना देती है कि आप चारो और नहीं घुन सकते हैं सरकार के सवाल नहीं इंठा सकते हैं तो कि आप ना पहले का ऐसा कोई कानून ना बाद में ऐसा कोई कानून ये है भीम राम बेटकर इस पर बहुत बढ़ी बहस चली थी अनुछे त जवाब हूँ, कभी वक्त मिले तो मुझे पढ़ना मैं भारत का सम्विधान हूँ। सेलूट करते हैं उन सम्विधान बनाने वालों को, जिन्होंने इतना मजबूर किया और याद रखिये, ये जो नेता है ना जो संसाद में बैठे रहते हैं, बेच दिये रहते हैं आपको, ये जो सम्विधान है, ये उन्हें रोक के रखा है, तुम बेच नहीं सकते हो, अगर आप इमांदार समझते हैं, तो वाकर ही समझेए, कि जो सम्विधान बनाने वाले थे, वो इमांदार थे, वरना इनलों को अभी दे दिया जाता है, तो बेच खाखा जाते हैं सब, तो ये उन्हें रोक के रखता है, अनुछे 13, आप याद रखेगे, ये अल्पी करन है, कब जब आप दूसरे को तकलीद देने लगते हैं, तब, अब आर्टिकल 14 आता है, अनुछे 14, इसमें बड़ा कन्फ्यूजन दियाद रखेगा, UPSC में इससे क्वेशन पुछता है, इसमें दो तरह की बाते कही गई है, इत कहा गया है कि कानून के समक्ष समानता, यानु कानून के आगे सब बराबर है, इसलिए कानून पर देखेंगे, पट्टी लगा रहता है, और अतलवार ली रहती है, तराजू, करती है कि हमारे आख पर पट्टी है, अब तुम आगे राष्टपती हो, की चापरासी हो, उचे जाती के हो, दलित हो, मुस्लिम हो, जैन हो, कोई मतलब ने, गल्ती की अच्छा पाग्डेकार्ट देंगे, यानि कानून के समक्ष समानता, इक्वैलिटी बिफोर लॉ, बिफोर का मतलब पीछे नहीं, बिफोर का मतलब सामने, नहीं देखते हैं, अपोजिट मतलब सामने, तो कानून के सामने सब बराबर हैं, ये बाते सबसे पहले किस ने किया था, एवी डेसी, एवी डेसी एक बहुत बड़े सास्तरी थे, उन्होंने ये बात को बताया थे, ये USC का कूश्चन पुछाएं कि एवी डेसी कासी धानकोन है, तो कानून के समक्ष समानता, इसी को फॉलो किया गया बिपरिटेन में, बिफने में कानून सब के लिए बराबर ह इरानी के लिए भी परदानमंत्री के लिए सबके लिए भी लेकिन अमेरिका के लोगों ने कहा कि ये गलत है कानून सबके लिए बराबर नहीं होना चीए जैसे मान के चलिए कि कोई 5 साल का लड़का है क्लास 5 मनली कोई क्लास 5 साल का लड़का है और कोई लड़का 20 साल का है तो क्या एक ही कानून दोनों पर लगव कर दें हैं देखिए तो 5 साल के लड़के का टिकट ट्रेन में आधा लगता है और 20 साल के लड़के का टिकट पूरा लगता है अब अगर कोई सुप्रीम कोड में केस ठोग दे, इस आधार पर केस सुप्रीम कोर्ट, आप बहुत बड़े कानून के रच्छक बनते हैं, यह बताइए, हम 20 साल के हैं तो वो भारत के नागरी, हो बचो है तो वो भारत का उकरा आधा का है लग रहा है, आमरा का है पूरा लग रहा है, तो यहीं करता है कि देख कि कुछ हद तक आपको अलग देखा जाएगा क्लासिफिकेशन के नाम पर, जैसे भारत में महिलाओं को फासिये नहीं लगी अभी तक, कुछ डिफ्रेंसियेशन करना ठीक है, यह क्यों ठीक है, क्यों कि समाज को एक बहतरीन बना के रखने के लिए, आप देखिएगा यह लड़का लड़की साधी करके भाग जाएगा सब, आप उसके बाद से लड़किया पकड़ाईगी ना, तो कोट में आके क्या कर देगी, हमको बहला फुसला के लेके भाग गया, अब आप बताएगे किसी लड़की को कोई बहला फुसला के भागेगा, कि चल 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 भाग ऐसे कोई लड़की को लेके भागेगा, ओ देखा कवगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगग क्यों रखा गया इस चीज को ये एक तरह से ज़रूरी भी है क्योंकि अगर बराबर कर देंगे ना तो फिर समाज में डिस बैलेंस हो जाएगा आप देखिए कि राश्टपती और राज्यपाल जो है इन पर कालूने नहीं लगता है समान समान नियमें नहीं लगता है राजपाल मडर भी कर सकता है तो उसे सजा नहीं दे सकते हैं आप उस पर फाइन लगा सकते हैं यानि उस पर फौजदारी का मुकदमा नहीं लगा सकते हैं आप दीवानी यानि सिविल मामला डंड लगा सकते हैं कुछ मतलब कंपनसेशन जुर्माना लगा दीजे इसका एक पाल को भी अगर हम सजा दी जगा तो उसको अधिकार 162 के ता तो देखिए संभिदान वाला कितना हुशी आता सब कहा कि सब्सक्राइब आपना पंसजा माफ कर लेगा सब्सक्राइब मुकदमा चला ने भीना क्या जरूत है लेकिन फिर यहीं बहास हो गई फिर अंबेटकर साहब और राजंदर पसादी इन लोग में बहुत लंबी बहास होई तब वहां लिखा गया कि इनको सजा तब तक नहीं सुनाई जाएगी जब तक यह अपने पद पर है अगर राष्टपती का पद खतम हो गया या राजपाल का पद खतम हो गया तो अधिकार भी खतम अब जच्छा है तो सजा सुना सकता है देखिया हमारा संभिधान कितना बहतरीन है यानि आप पूरे देश में देखिये राष्टपती और परधानमंत्री किसी को भी छूट नहीं है हाँ छूट कब तक है जब तक तु सचुरा अपने पद पर है पद से हट फिर तुमको बताते हैं तो यह आप आर्टिकल 14 समझे इसमें दो चीजे है कानून का समान संगरक्षण सब्द आया है अमेरिका से हम लोग आभी 80% फॉलो करते हैं इसको यह जादे फॉलो है यह ठीक है रिजनेबल है और कानून के समक्ष समानता जो है वो विधी के समक्ष या कानून के समक्ष समानता यह ब्रिटेन से आया है इसे हम लोग 20% फॉल या हिंदुस्तान का कोई भी आदमी कोई भी व्यक्ति किसी दूसरे के साथ ना समाज में बड़ा जादी होता है कुन किस वंस का, अब आप जर्बली समझें, जब 875 की करंटी होई थी न, तो मदपरदेश के जो सिंधिया राज घरादा था, उनका वंस था, उन्होंने अंग्रेजों का साथ दिया, अंग्रेजों को पैसा दिया, अंग्रेजों को हदिया दिया, कि तुम हातियों को मारो, स आज भी उन्हें महाराज लोग बोलते हैं, आप दक्षिन में जाएगा, हैदराबाद में, असदुद्दीन ओवैसी जो इनके पूरवज को देखेंगे, दादा पर दादा लोग का, तो ये लोग भी अंग्रेजों का साथ दिये थे, लेकिन बाद में, इधर जोती रादी हैं या ट्रांस जेंडर, इस आधार पर भेदभाव नहीं होगा, लेकिन आज भी देखा जाता है, समाज में, पूरुसों को जादे वैलू होता है, मैलाओं को कम होता है, लेकिन संभीधान जो है, वो कहता है कि अगर कानूनी रूप से आप पकड़े गए, तो पिर आपको छोड़ा नहीं जाएगा, तो समाजी करतब में भी कुछ बनता है, लिंक के आधार पर भेदभाव नहीं कर सकते हैं, जन्मास्थान के आधार पर भी भारत में भेदभाव होता है, बिहारी को बाहर जाएगा, तो बिहारी है रे तुम, यह जन्मास्थान के भेदभाव होत पॉजिटिव दिस्क्रिमिनेशन कर सकते हैं मतलब किसी की भलाई के लिए आप भेदभाव कर सकते हैं तो उसको नहीं बुरा माना जाएगा जैसे आप देखते होंगे हैवी डूटी जहां बहुत भारी भारी वर्क करना हो महिलाओं को रोक लगा दिये जाता है तो आप कहेंगे कि लिंक कर रहा है वह तो पॉजिटिव काम के लिए कर रहा है आप बॉर्डर पर चाइना की फोज गाड़ना है तो वहां जाते तो आप भी ब भाव कर रहा है तो कोई गलत नहीं है यहीं बात आ जाता है आरक्षण अब ध्यान से समझेगा आरक्षण सब्द आते ही हिंदुस्तान में दो परंबरा चलती है जिने आरक्षण मिल रहा है उन्हें लगता है आरक्षण सहीं है और जिने आरक्षण नहीं मिल रहा है उन्ह खतम कर देंगे, तीन तलाग खतम हो गया की नहीं? आरक्षण की बाद, देखिया, आरक्षण क्या है, कि समाज में कई तबके के लोग रहते हैं, ये कई वेराइटी के लोग रहते हैं, अब जैसे देखिया आप ये दो ठो भेराइटी जो है, थोड़ा सा नीचे रहगें, त सोची नारक्षड कितना खराब होता है कि मूला कर्म एक कानून था केरल में जिसमें दलित महिलाएं अपना अस्तन नहीं ढग सकती थी उन्हें नंगे रहना पड़ता था अस्तन नहीं अस्तन का फुला रहना चाहिए था और हद तब हो गई कि टेक्स लगाए जाता था इस आधार पर कि छोटा अस्तन है तो कम टेक्स दो बड़ा अस्तन है तो जादे टेक्स दो ये हिंदुस्तान के जो पुराना था कहा जाता है कि मोर भी बड़ा सुन्दर होता है लेकिन अपना पैर देख लेता है न तुसे भी सरम आने लगती है तो हिंदुस्तान की संस्कृती बहुत अच्छी रही है लेकिन हमारे पास भी कुछ मोर के पैर की तरह है ये जैसे सती पर्था हो गया ये सब छुगा छूत हो गया ये हिंदुस्तान में बहुत जादे हो गया, तो कहा जाता है कि आरख्षण एक positive discrimination है, ये किसी आगे बढ़ रहे है व्यक्ति को रोकता नहीं है कि तुम नहीं कर सकते हो, जो पीछे है उसको कहता है कि तुम आगे चले आओ, अब क्या होता है कि यहां पर इसको negative view में आपको प ये खुद warment बोल चुकी है, मोदी जी भी वियार में आय थे तो क्या बोले थे भासर में, आरक्षण खतम नहीं हो ले देंगे, मनमोहन सिंग भी थे, खुद मोदी जी ने आरक्षण बढ़ाया संसर में, जो आरक्षण 2020 में खतम हो रहा था, उसे संसोधन करके 2030 ले गए है तो इसलिए आप किसी पर दोस्त नहीं दे सकते हैं, क्योंकि हर आदमी को चुनाव जीतना है, तो अगर ये आरक्षण खतम किया जाएगा तो चुनाव में भी हार सकते हैं, आरक्षण की जब बात आती है, तो जो विरोध करते हैं, कभी कम से ये सोचिए कि आरक्षण तो बाई आपसे जादे समझदार सुप्रीम कोट में बैठे जज लोग हैं। वो इसे एक positive discrimination समझते हैं, एक पिछडे समाज को आगे बढ़ाने के लिए खते हैं। क्योंकि जिस समाज को आरक्षड प्रात है उस समाज को मंदीर में घुसने पर मतलब भेद भाव किया जाता है। आप एक example दिखें। बिहार के मुखमंतरी जब थे जीतन रम्मा जी तो बिहार का मुखमंतरी सोचिए उस राज का सबसे बड़ा powerful होता है। वो जब मंदीर में पुजा करने गये थे तो जाने के बाद मंदीर धुल दिया गया था। यह क्या चीज है। यह है निगेटिव डिस्क्रिमिनेशन कि उसको आप निगेटिव कर रहे है। और आरक्षड देना क्या है एक positive डिस्क्रिमिनेशन है। यह हम नहीं कर रहे हैं यह संभीधान कर रह बहुत से दलित मुखमंत्री भी हुए हैं जिने आरक्षड मिल रहे हैं और मुखमंत्री भी हुए हैं दलित जिने जाने के बाद मंदीर धुल दिया जता है। जब तक जाती रहेगी तब तक जाती के आधार पर आरक्षड बना रहेगा। सबसे positive यह है कि आप जाती को खत सथ है positive discrimination अब आगे समझते हैं अनुछे जो 16 है ये क्या कहता है अनुछे 16 कहता है कि जो भी लोक नियोजन है यानि सरकारी नोक्री है उसमें equality of opportunity समान सबको मिलेगा लोक नियोजन की समानता सरकारी नोक्री में सबको समानता मिलेगा फिर यहीं पर बात आ जाती है आरक्षण क तो आपको बताए ना कि आरक्षण जो है वो समभीधान कहता है positive discrimination है यह बढ़ाने के लिए कहते हैं अब यहां पर आप देखेंगे सबको समरशन मिलता है ऐसा नहीं होगा कि railway की vacancy में कर देगा कि forward class के लोग form नहीं भर सकते हैं यह यह नहीं हाँ उन्हें यह कहा सकता है कि आपका नंबर 120 में selection होगा तो नीचवाले का 110 पे हो जाएगा 105 पे हो जाएगा ऐसा हो सकता है तो आरक्षण कभी भी जाती की आधारपती याद रखीगा आरक्षण कभी भी धरम की आधारपन नहीं होगा क्या आप सुने हैं कि मुस्लिम धरम में आरक्षण है हमें आरक्षण की अगर बात करेंगे तो धरम के नाम पर आरक्षण नहीं है आरक्षण जब भी होता है तो वो जाती के आधार पर होता है सम्यागे की नहीं आगया और आरक्षण लिंग के आधार पर भी हो सकता है लड़का लड़की आरक्षण जैसे मालीजे कोई जनरल जाती तो लड़किया को जादे यारक्षड यहां भी मिल सकता है इसके इलावे आरक्षड जो मिलता है वो एक और छीज पे मिल सकता है आपका अस्थान पर मिल सकता है जैसे आप छतिसगर का ऐरिया एकदम पीछा असाम का कुछ एरिया एकदम पीछे है तो आप देखे होंगे आर्मी भरती में आते होंगे तो कहाँगे कि अगर आप पुरुवत्तर के एरिया के हैं तो आपकी हाइट कम भी रही जी तो ले लेंगे कि यह जो समाज बढ़ चुका इसे का रहा है कि जो तुम बढ़ रहा है उसी स्मीट से बढ़ते रहो इसका हम बराबर करतेंगे जिस दिन यह बराबर हो जाय आरक्षण रोख दिया जाएगा तो ये 16 में कहता है कि सब को समानता है लेकिन positive discrimination के आधार पर तीन लोगों कोई इसमें आरक्षण दिया जाएगा 17-18 में जाने से पहले एक बार रिवाइस कीजिए अनुछे 12 क्या कहता है परिभासा देता है इस्टेट का कि कौन को नियम कानून बना सकता है 13 कहता है कि आलपी करण यानि कोई पहले का कानून या बाद में बनाये गया कानून अगर हमारे मूल अधिकार को छीनेगा तो खतम कर दिये जाएगा 14 क्या कहता है कानून के आगे हम सब बराबर है कानून भेद भाव नहीं करता है किसी के साथ कानून के आगे हम सब लोग क्या है समानता है, विधी की समानता है जैसे आप देखेंगे, मडर कर देंगे तो सारूख खन भी रहेंगे तो अतने सजा मिलेगे हमको भी अतने सजा मिलेगे तो यह क्या कहता है? ह 14 15 जाती, धर्म, लेंगे, जन्म, स्थान, इत्यादी के आदार पर भेदभाव नहीं किया जा सकता है 16 नौकरी में समानता है लेकिन पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन के आदार पर आपको अरख्षण दिया जाएगा 17 समझ ये काफी विवादी तरह है 17 कहता है कि आइस्प्रिसिता, यानि अन्टचबिलिटी का एबुलिशन, आइस्प्रिसिता खतम कर दिया जाएगा आइस्प्रिसिता क्या होता है, चुगा चूत, किसी को चूने से रे रे उधर भाग, उधर भाग पहले जब हम इस चीज को पढ़ाते थे तो एक अच्छा एग्जामपल नहीं दे पाते थे क्योंकि चूगा चूत अब उतना जादे देखने को नहीं मिलता है लेकिन आप बहतरी नढग से देखिएगा चूगा चूत क्या होता है, जैसे कोरोना का मरीज आप दस लोग बईटे है ना उसमें को कोरोना का मरीज जाएगा ना तो वहीं दिख जाएगा चूगा चूत नहीं भाग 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 तो चूगा चूत आज भी है, कोट कहता है कि यादि उसे कोई बीमारी है ऐसी कोई मतलब ट्रांसफेबल बीमारी है जो फैल सकता है तो उसमें आप चूगा चूत कर सकते हैं लेकिन अगर आप जाती और धरम के नाम पर चूगा चूत करते हैं तो यह बरदास से बाहर है आप देखेंगे गाउं के एरिया में आज भी यह चूगा चूत का प्रचलन है क्योंकि गाउं में सिख्छा उतना आगे नहीं बढ़ा है लेकिन चूगा चूत की प्रब्लम सहरों में अब धीरे-धीरे कम हो रही है अब आप दिल्ली में जाके देखेंगे मुंबई में तुमाँ को इतना चूगा चूत को फॉलो नहीं करता है टाइमें नहीं उन लोग के पास उतना लेकिन गाउं में आज भी रहे छोट जातका बइट नीचे इसके लिए आप कई अलग-अलग एक्ट है जैसे हरीजन एक्ट है यह है आप उसको प्रताडित नहीं कर सकते हैं तो चूगा चूत कहता है कि किसी को जाती धरम के आधार पर आप उससे चूगा चूत नहीं कर सकते हैं इसमें तो जो अच्छूत की परंपरा थी, इसी को खतम करने के लिए हमारा आर्टिकल 17 आया है, अब आर्टिकल 18 क्या कहता है, ये भी हमारे समाज में एक समानता लाने की बात करता है, समानता क्या कहता है, कहता है उपाधियों का अंत, उपाधी क्या चीज़ है तो evolution of titles, आप कोई उ गुलाम था न, या जब भारत में राज तंत चलता था, तो कई उपाधियां थी, महराज, सर, नाइट हूट, राय, राय बहादूर, अजा बज़र टाइप का बात्सा, इस टाइप का सुल्तान, बहुत सारी उपाधिया थी, रजिया सुल्तान, इस सब उपाधिया थी, त इसलिए खतम कर दिया गया, आप अगर बिदेश में गए हैं, बिदेश से कोई उपाधी मिल गई है, तो भी आप उसे नहीं रख सकते हैं, पता चला आप पाकिस्तान में गए हैं, वहाँ को उपाधी दे दिया गया, आप एकदम कोई बहुत बड़े तो हिंदुस्तान में लेकर नहीं रख सकते हैं, आप अगर कोई बिदेशी उपाधी लेते हैं, जैसे मुराजी देशाई को पाकिस्तान का सरोच सम्मान निशाने पाकिस्तान मिला था, तो जब आप बिदेशी पूरस्कार लेते हैं, तो आपको राष्टपती से अनुमती लेनी पड़ती है, त जैसे पदम भुशड, पदम सिरी, पदम पूरसकार, तो जो नेशनल एवार्ड है, ये आप ले सकते हैं, लेकिन इस नेशनल एवार्ड को आप कभी भी अपने नाम के पहले सरनेम की तरह यूज नहीं कर सकते हैं, अगर यूज करते हैं, तो फिर आप इसके खिलाफ आजा कि रूप में परियोग नहीं कर सकते हैं का दूसरी चीज्आ लग से समझे इसमें गश्रीकशन और रैंकिंग को रख सकते हैं जैसे कोई प्रोफेसर है तो नाम के आगे लिख सकता है प्रोफेसर खुराना कुछ गुछ भी लिख सकता है अधन प्रोफेसर लोग लिखते हैं। एजुकेशन की चीज को लगा सकते हैं। इजुकेशन की चीज को लगा सकते हैं। Ranking में लगा सकते हैं। बढ़ा बढ़ा तो वो सब आप लगा सकते इंस्पेक्टर, दरोगा, ये सब आप लगा सकते, तो education, rank ये सब लगा सकते है, राष्टी अवाग पुरसकार को ले इसकते हैं आप गौर कियें कि नहीं कि हम इसलिए थड़ा से जगते हैं किस चीज की बात कर रहा है अगर आप देखेंगे तो 12 से 18 ये तो 12 अलग चीज है देखें 12 एक अलग चीज है 12 परिभासा है 12 में क्या है परिभासा दिया गया 13 में सरकार को धिरा दिया गया कि देख बगुगा कोनो कानून लिये यो आजिजन मत लेना कि छेड़ चालो जाती ये तो अलग चीज है लेकिन अगर आप 14 15 16 17 और 18 की बात करेंगे तो अगर आप इसमें एक चीज देखेंगे तो ये कह रहा है क्या चीज कानून के आगे आप सब अगर कोई नौकरी होगी नियोजन तो उसमें भी आपकी समानता है लेकिन पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन हो सकता है 17 में कर रहा है और इस प्रिस्ता मतलब छूआ छूआ छूट नहीं कर सकते यानि उंचे जाती वाला वेक्ती और नीचे जाती वाला वेक्ती सब क्या है समान है 18 में कर रहा है कि आप कोई भी उपाधी नहीं रख सकते हैं उपाधी नहीं रख सकते हैं क्योंकि आप्स जो गौर से देखेंगे तो अनुछे 14 से 18 का जो section है ये केवल और केवल समाज में समानता लाने की बात करता है केवल और केवल समानता लाने के बात करता है इसलिए हमारे संभिधान में जो 6 प्रकार का मूल अधिकार है उसमें जो पहला मूल अधिकार है वो है समानता का अधिकार यह समानता का अधिकार 14 से लेके कहां तक है? 18 तक है सबस्क्राइब समानता के अधिकार के बाद आईगा स्वतंधर्ता का अधिकार काफी लंबा क्लास हो जाएगा फस्ट क्लास में इतना ही आप याद करेगे मेरे साथ बोलते चलेंगे हमारे बोलने से पहले आप बोल देगे अनुछेद 12 में क्या है? परिभासा 13 में अल्पी करण यानि उल्टा सिधा नहीं कर सकते 14 कानून के आगे? समानता 15 जाती, धरम, लिंग, जर्मस्तान बेदबाव नहीं होगा 16 नौकरी, 16 में क्या है? नौकरी है नौकरी की आदार पर समानता होगी लेकिन इसमें पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन कर सकते है 17, क्या चीज़े बाई? आइस प्रिस्ता, 18 उपाधियों का अंत तो 12 से 18 तक आप इसको समझ गए, ये चीज एक्चुली क्या था है? अभी एप्लिकेशन में तोड़ा सा टेक्निकल इसू आ गया है हैवी ट्रैफिक होने के वज़े से वहाँ पर हम लाइव नहीं जा पा है इसलिए आपका क्लास न रुके यूटूब पर हमा के बता दिया आपको और एक आप सब लोग से कहते हैं भाई साब आप थोड़ा सा सबर कीजे कभी कोई टेक्निकल इसू आ जाता है ना कोई चीज में जब कोई चीज स्टाट होती है तो आप धादार कॉल मत किया करने लगिए स्टाफ परिशाने कॉल उठाते उठाते आप हमारा जो सरवर था वो एक्शुली दो लाखी कैपसिटी को पढ़ा सकता था उससे जादे लड़कों को एक बार में नहीं दे सकते थे आप अचानक इस्टेंड कर गया वहाँ पर पूरे इंडिया में एजुकेशन में आपका जो खान सर ओफिसियल एप है यह ट्रेंडिंग वन पर चला गया अब इसमें सरवर का थोड़ा सा प्रॉब्लम आने लगा है तो कई लोगों ने इसको लिए कि बढ़ा जादे जादे फोन करने लगे स्टाफ परिशान है आपका जब भी कुछ आएगा तो आपको यूटूब पर क्लास प्रोवाइट कर देंगे क्लास नहीं रुकेगा फिर उसको जैसे करेंगे तो री सेडूल हो आपका मंडे से क्लास चलने लगेगा अप्लिकेशन में दूसरी समस्या क्या है कि लड़कों को बैच पर्चेश करना तो यह बैणर पर क्लिक कर रहा है अरे भया दिमाग लगाओ यह बैणर है मां लीजे कई सारुख न का बैणर लगा तो उसे बतियाएगा सारुख न का हल है अरे भयुत तो उसका फोटो है तो यह बैच थोड़िए यह बैच का क्या है फोटो है आप बैच कोशिके हो जिंदा कहा है जिंदा को अगरी पर कशिका है क्लास में इंड उएक लंग नले वाले में कोई भी भाइक पर्चेश करना है तो लाइब में जाएंगे जो 60% इंक्वाइर आ रहा है सर ये काम नहीं कर रहा है फोटो है फोटो हुआ पर क्लिक करेंगे नहीं होगा जिंदा पर क्लिक कीजिए बाकी ये PDF अगेरा क्लोज किया गया है कि बहुत से लड़कों का डिमांद था सर क्लास करना उत्ती यहीं आप से यह लूग कर रहें तो उन लोगों भी ज़लदी से हम लोग सेड्यूल कर देते हैं उसके बाद से हम लोग आराम से मंडे से अम लोग रेगुलर वह में क्लास चलो कर देगा और किस पर hamburger होगा hamburger मतलब यह तीन ठो डॉट होगा इस पर क्लिक करेंगे न तो इस टाइप का एक खुलेगा इसमें होगा ask doubt यहां पर जाके आप अपनी problem को लिख देंगे तो कोई लड़के को अगर हम लोग inquiry दिये रहेंगे उसका same problem होगा नो तो बता देगा आपको नहीं भाई इसे नहीं होगा जिस तरह से YouTube पर कमेंट होता है न वहीं है कमेंट और जब लाइब पढ़ाएंगे यानि जब जिन्दा पढ़ाएंगे तो आप कमेंट नहीं सीधे सब्सक्राइब कर सकते हैं यहाँ से हम भी चैट कर देंगे आप से अभी सीधे चैट चैट कर सकते हैं लाइव चैट में तो समझ में आगे आप लोगों यह मूल अधिकार का part one हो गया आगे आगे हम आपको इसका part 2 पढ़ाएंगे जिसमें आनुछेif 19 पढ़ाएंगे, फिर ये पढ़ाएंगे कि 3 तलाग कैसे खतम हो गया, हलाला क्या चीज था, इसको खतम किया गया, तो क्या ये धार्मिक स्वतनतता का उलंगान है, ये सारी चीजों को आगे next class में समझा देंगे, तब तक के लिए जैहन.